नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे SYL, जो ये song आया था सिद्धू मूसेवाला का, जो इनकी डेथ के बाद आया पहला song है। 23 जून को इसको रिलीज किया गया था, 29 मई को सिद्धू मूसेवाला की डेथ हुई थी। अब डेथ के बाद ये जो पहला song आया है, जैसे ये song आता है तो तभी से ये कंट्रोवर्सी में आ गया था, विवाद हो गया था इसी गाने के ऊपर, SYL गाने के ऊपर। और अब यहां पर government ने खुद कंप्लेन करके SYL गाना को YouTube India से हटा दिया है, यानी India के अंदर ये अवेलेबल नहीं है, बाकी के दूसरी कंट्री के अंदर ये अवेलेबल है। आप इसको देख नहीं सकते भारत के अंदर, लेकिन भारत के बाहर जो है आप इस गाने को देख सकते हैं। ये सब चीजें हुई हैं। खैर, आज हम जानेंगे कि क्या ऐसा इस गाने के अंदर था जो इसमें स्टार्टिंग से इसका कंट्रोवर्सी जो थी इसमें स्टार्ट हो गई थी, विवाद इसके ऊपर स्टार्ट हो गया था, विरोध होने लग गया था इस गाने का, और अब government ने इसको क्यों हटाया, क्या क्या इसके अंदर ऐसी बातें बोली गई हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, पीडीएफ जो है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। हम बहुत अच्छे से इन सब चीजों को डिलीट डिलीट क्या सॉरी समझेंगे कि SYL यानी सतलुज यमुना लिंक कनाल, ये एक्चुअल में मुद्दा है क्या और इसके ऊपर इतना टाइम से विवाद चल क्यों रहा है, पंजाब पानी देना क्यों नहीं चाह रहा, हरियाणा के पास पानी की कितनी ज्यादा किल्लत है कि उसको पानी चाहिए चाहिए है। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक इंडियन एक्सप्रेस का एक आर्टिकल आप देख सकते हैं कि Moosewala SYL music video removed from India, removed from YouTube India, why, ये सब चीजें क्यों हुई हैं। अगर आप जाके YouTube पे अभी सर्च करते हो SYL तो आपको इस तरीके की एक इंफॉर्मेशन नजर आएगी, जहां पर आपको लिखा दिखा आ, मिलेगा कि ये जो गाना है वो government की कंप्लेंट के कारण इस कंट्री के अंदर यानी कंट्री डोमेन के अंदर ये अवेलेबल नहीं है। अब आपको ज्ञात हो कि सिद्धू मूसेवाला जिनकी 29 मई को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी पंजाब के मनसा जिले के जोहार के गांव के अंदर, वहां पर जो ये पंजाब पुलिस इनको जो सेफ्टी प्रोवाइड कर रखी थी, जैसे इनसे सेफ्टी हटाई, जो इनकी सुरक्षा जो दे रखी थी वो वापस हटाने के एक दिन बाद इनको गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। और इसकी जो जिम्मेदारी है वो कनाडा के जो गैंगस्टर है गोल्डी बराड़, उसने ली थी फेसबुक पर पोस्ट लिखकर। और गोल्डी बराड़ कौन था? लॉरेंस बिश्नोई का काफी ज्यादा करीबी था। लॉरेंस बिश्नोई जो एक तरीके से जो गैंग लीडर है वो है। अब जब यहाँ पर इनकी डेथ हुई, डेथ होने के बाद काफी ज्यादा भारत के अंदर हमने देखने को मिला रोष हुआ, लोगों ने कैंडल मार्च निकाला, इनके समर्थन में इंसाफ की गुहार लगाई थी। अब यहाँ पर जब इनका गाना है, ऑब्वियसली ये वायरल तो होना ही था, क्योंकि डेथ के बाद आया गाना है, तो लोगों के एक तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे तो 2.7 करोड़, दो दिन जब ये गाना रिलीज हुआ था उसके दो दिन बाद ही 2.7 करोड़ व्यूज इसके ऊपर चले गए थे, 33 लाख इसके ऊपर यहाँ पर लाइक आ चुके थे।
अब बात कर लेते हैं SYL। देखिए एस का मतलब यानी सतलुज, वाई का मतलब यानी यमुना, एल का मतलब लिंक, सतलुज यमुना लिंक। ये क्या होता है? देखिए अभी हरियाणा और पंजाब के बीच में एक काफी बड़ा एक इशू हम कह सकते हैं कि 40 साल से जो आपके सामने इशू चलता आ रहा है, बहुत गंभीर इशू कहेंगे, सतलुज यमुना लिंक, यानी कि सतलुज और यमुना के बीच में एक नहर बनाई जाएगी जिससे हरियाणा के लोगों को पानी मिल जाए और पंजाब के जो लोग हैं वो पानी देना नहीं चाहते। रीजन क्या है वो भी हम बहुत अच्छे से इसको कवर करेंगे। ट्विटर पर काफी ज्यादा ये ट्रेंड कर रहा है, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर इसको कवर किया गया है, हिंदुस्तान टाइम के अंदर इसको कवर किया गया है, इवन द हिंदू न्यूज़पेपर के अंदर इस चीज को कवर किया गया है। अब इसी के अलावा केवल ये गाना डिलीट नहीं करवाया गया भारत से, इसके अलावा यहां पर दो एक ट्विटर हैंडल थे जिन्होंने इस गाने को प्रमोट भी किया था, शेयर भी किया था, उनको भी बैन कर दिया गया है। एक है किसान एकता मोर्चा ट्विटर हैंडल पर, जिसके 5 लाख करीब फॉलोअर्स थे, और ये अकाउंट तब बनाए गए थे जब भारत के अंदर किसान आंदोलन चल रहे थे, तो यहां पर किसानों की बात ऑनलाइन रखी जा रही थी, तो इस ट्विटर अकाउंट को अब यहां पर बैन कर दिया गया, अभी बैन किया गया इस गाने के साथ साथ। और जैसे ही ये अकाउंट बैन किया गया, Congress इसके ऊपर भड़की हुई है। उन्होंने कहा है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं, कोई अपनी बात रख ही नहीं सकता। और केवल यही अकाउंट डिलीट नहीं किया गया है, बंद नहीं किया गया है, इसके अलावा एक और अकाउंट है tractor to tweet. Tractor to Twitter जो है इसको भी बैन किया गया है, जिसके 55,000 फॉलोअर्स थे, और ये भी सेम काम करता है कि जो किसानों की बात थी ऑनलाइन रखने का काम करते थे। ये भी उसी वक्त बनाया गया था जब भारत के अंदर किसान आंदोलन चल रहे थे। तो ये सब चीजें जो है साथ ही साथ हुई हैं, जो वीडियो हटानी हुई और दो इन अकाउंट को बैन करना, वो ये सारी चीजें जो है वो एक साथ हुई हैं। अब इस SYL गाने को लेकर क्या विवाद हो रहा है इसको जान लेते हैं। देखिए सिद्धू मूसेवाला के जो नया गाना आया है इसमें एक तरीके से पंजाब और हरियाणा के बीच में जो विवाद है सतलुज यमुना लिंक नहर के बारे में बात की गई है, और इसमें इसके इस लिंक के अलावा यानी कि जो सतलुज यमुना लिंक है इसके अलावा जो अविभाजित पंजाब है, 1984 के अंदर जो दंगे हुए थे, सिख राइट्स जो हुए थे और बंदी सिखों को रिहा करने की बात कही गई है। सतलुज यमुना लिंक से जो इस नहर से जुड़े जो अधिकारियों की जो डेथ की गई थी, डेथ किसने की थी? Babbar Khalsa से जुड़े एक Balwinder Singh Jatana ने डेथ की थी। दो अधि-, दो अधिकारियों की यहाँ पर उनको गोली मारकर हत्या कर दी गई थी बलविंदर जटाना के द्वारा। तो यहाँ पर इसकी काफी ज्यादा प्रशंसा की गई है। हम ही जानेंगे कि Balwinder Singh Jatana ये है कौन, किन दो अधिकारियों की डेथ कर दी गई थी। अब इसके अलावा इस गाने में कहा गया है कि ये, ये हरियाणा विरोधी है, क्योंकि इस गाने में सिद्धू मूसेवाला ने बोला है कि हम पानी की एक बूंद भी नहीं देंगे आपको। अब एक बूंद भी नहीं देने की बात जब वो हरियाणा के लिए हरियाणा को कही गई है। अब यहाँ पर काफी सारे लोगों ने इसको डिफेंड भी करने को कहा है कि ये हरियाणा को नहीं कहा जा रहा है, ये सेंटर को कहा जा रहा है। लेकिन at the same time argument ये आ रहा है कि सेंटर के पास पानी नहीं जा रहा, हरियाणा के पास पानी आ रहा है। चाहे आप एक बूंद दीजिए, आप एक बाल्टी पानी दीजिए, वो तो आएगा तो हरियाणा के लोगों के पास, यानी हरियाणा के किसानों के पास ही आएगा। अब वहां पर आप एक तरीके से बात कर रहे हो कि एक बूंद भी पानी नहीं देंगे, तो ये हरियाणा विरोधी एक तरीके से सामने आ रहा है, तो इसका काफी ज्यादा विरोध चल रहा है। और इसके अलावा इस गाने में जो किसान आंदोलन हुए थे उस वक्त लाल किले के ऊपर निशान साहिब जो झंडा फहराया गया था, आप ये इस इमेज में देख सकते हैं, ये सेम इसी गाने में दिखाया गया है। तो यहां पर इसको फहराने को लेकर इसकी भी प्रशंसा की गई है कि ये काम सही किया गया था। जो यहां पर दिल्ली के अंदर ये सब चीजें हमें देखने को मिली थी, इसकी भी इसमें प्रशंसा की गई है। तो यहां पर अब बात करते हैं तो विजेंद्र सिंह जो है हरियाणा के ही हैं, इन्होंने कहा है एक तरीके से समर्थन किया है सिद्धू मूसेवाला के इस song का। कहा है कि ये जो टपका देने की बात की गई है वो एक्चुअल में हरियाणा को नहीं कहा गया है, यानी कि इस गाने में जो इन्होंने कहा है कि चंडीगढ़, हिमाचल, हरियाणा ये सब दे दो, यानी कि इसमें एक करने की बात की गई है, तो हम आपस में बैठकर सुलझा लेंगे अपना मामला। ये जो पानी जो है हम सेंटर को देने की बात कर रहे हैं कि हम सेंटर को एक बूंद भी नहीं देंगे। ये जो एक बॉक्सर है विजेंद्र सिंह, काफी फेमस है, तो इन्होंने ये बात बोली है, अपने पोस्ट पे फेसबुक पोस्ट लिखी थी इन्होंने, यहाँ पर इसको शेयर किया था। खैर यहाँ पर भी इसके ऊपर काउंटर आर्ग्यूमेंट आ जाते हैं कि बात जो है वो पानी की सेंटर के पास पानी नहीं जाएगा, किसानों के, हरियाणा के किसानों के पास जाएगा। अब एट the same time यहाँ पर जब मैंने इसको सर्च किया तो पता चला नीचे बहुत सारे कमेंट आए हुए थे जिसमें ये बोला गया था कि जब भारत के अंदर किसान आंदोलन चल रहा था उस वक्त किसान हरियाणा के लोगों ने कैसे पंजाब का वहां पर साथ दिया था, वहां पर उनके लिए रोटी, दूध, दही सब चीजों का प्रबंध कराया था, तो बहुत बढ़ चढ़कर भाग लिया था। तो वहां पर कहा गया था कि पंजाब जो है वो भारत की पानी की समस्या को हल करने में बहुत ज्यादा आगे आएगा, हेल्प भी करेगा। लेकिन अब यहाँ पर एक तरीके से ऐसा song आता है जिसमें बोला जा रहा है कि एक बूंद भी पानी नहीं देंगे, तो लोगों की भावनाओं को बहुत ज्यादा ठेस पहुंची है इस गाने से। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं SYL गाने के जो बोल के अंदर यहाँ पर बोला गया है कि ओह कलम नहीं रुकनी नित नवा हुण गाना आऊ, जे ना टले ता मुड़ बलविंदर जट्टाना आऊ। यानी कि इसमें बोला गया है कि अब कलम नहीं रुकेगी, हर रोज एक नया गाना आएगा और अगर नहीं हटे तो फिर बलविंदर जट्टाना दोबारा होगा। ये बलविंदर जट्टाना कौन है? ये भैया ये वही इंसान है जिसने दो इंजीनियर, दो लोगों की गोली मारकर हत्या कर दी थी जब वो वहां पर SYL यानी इस नहर का काम करने के लिए पंजाब में वहां पर आए हुए थे, तो वहां पर उनकी डेथ मतलब कि उनको मार दिया गया था बलविंदर जट्टाना के द्वारा। तो यहां पर बलविंदर जट्टाना को एक तरीके से बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जा रहा है कि अगर अभी भी नहीं रुके तो बलविंदर जट्टाना होगा, और लोगों को फिर से यहां पर एक तरीके से कहा जा रहा है कि फिर से वही कत्लेआम यहां पर होगा। तो यही रेफरेंस दिया जा रहा है। बहुत सारे ट्विटर के ऊपर आप देखेंगे तो इसी चीज को रेफर किया जा रहा है कि आप यहां पर वॉयलेंस की बात कर रहे हो, लोगों को भड़काऊ भाषण दे रहे हो कि लोग मार देंगे अगर आपने SYL के मुद्दे को फिर से उठाया तो यहां पर।
अब बलविंदर जटाना कौन है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। सिद्धू मूसेवाला के जो ये गाना है इसमें लास्ट में यह बात बोली गई है जिसमें जिक्र किया गया है Balwinder Singh Jatana का। एक्चुअल में पंजाब के रोपड़ जिले के चमकौर साहिब के जटाना गांव से आने वाले बलविंदर सिंह जो है वो Khalistan समर्थक है। Khalistan समर्थक बब्बर Babbar Khalsa से जुड़े हुए थे। जटाना को उनके समर्थक सिख मुक्ति नायक भी कहते थे। बलविंदर सिंह को Babbar Khalsa के प्रमुख सुखदेव सिंह बब्बर का करीबी माना जाता था। जटाना को Babbar Khalsa ने पंजाब के मालवा इलाके का लेफ्टिनेंट जनरल बनाया हुआ था। अब यहां पर जटाना ने क्या किया था, जुलाई 1990 में, ये डेट याद रखना, जुलाई 1990 में सतलुज यमुना लिंक नहर के निर्माण को लेकर चंडीगढ़ के सेक्टर 26 में एक आधिकारिक बैठक बुलाई गई थी। इस बैठक में जटाना ने चंडीगढ़ में अपने साथियों के साथ SYL के चीफ इंजीनियर एम एस सिकरी और सुप्रिंटेंडेंट इंजीनियर अवतार औलख की हत्या कर दी थी। अब इनकी हत्या के बाद जुलाई 1990 में SYL के चीफ की हत्या के बाद यहाँ पर आ, पुलिस जो है वो जटाना को ढूंढने में लगी हुई थी और इसके ऊपर 16 लाख रुपए का इनाम था। इसके बाद पुलिस ने 4 सितंबर 1991 को सूचना मिली थी कि जटाना जो है अपने साथी के आ, साथी के साथ साधुगढ़ पिंड की तरफ जा रहा है। इसी सूचना के बाद पुलिस ने नाकाबंदी की और फिर जटाना के सामने आ, सामना हुआ पुलिस का और वहां पर एनकाउंटर कर दिया गया था जटाना का। अब बात बोली जाए, देखिए आप आप यहां पर अगर एक चीज समझें तो जो दो इंजीनियर आए थे वो अपना काम कर रहे थे, इनको ना तो कोई मतलब था SYL से, ना ही इनको कोई पॉलिटिकल रिलेटेड था। भाई इनका काम था, इन्होंने जॉब हासिल की थी पढ़ लिख कर। अब यहां पर इनको मार दिया जाए एक तरीके से, वो काफी ज्यादा एक आ, हम कह सकते हैं कि गलत काम था, बहुत ज्यादा, जिसकी मतलब निंदा भी की जा सकती है और यहाँ पर सजा भी दी जानी है और सजा भी मिली, एनकाउंटर भी हुआ है यहाँ पर। तो यहां पर इस तरीके को प्रमोट करना कि अगर आप नहीं रुके तो बलविंदर जटाना दोबारा आओ, तो यहां नहीं कि आप दोबारा से लोगों की मारने की बात कर रहे हो, अगर काम नहीं रुकेगा तो हम लोगों को मार दिया जाएगा, तो वॉयलेंस की बात हो रही है। तो एक तरीके से वॉयलेंस को प्रमोट किया जा रहा है song के अंदर। अब यहां पर यही सब चीजें यहां बोली गई हैं कि Google-owned YouTube रिमूव कर दिया है ये song जो इंडियन government है उसके कहने पर। वीडियो रिमूव किया गया है भारत से, भारत के डोमेन से ये वीडियो को रिमूव किया गया है। इवन आप ऑडियो सुन सकते हैं भारत के अंदर ही, Spotify, Gaana, JioSaavn, इन ऐप्स के ऊपर जाकर आप भारत के अंदर इस गाने को सुन सकते हैं। क्यों किया गया है ये सारे रीजन मैंने आप लोगों को बता भी दिए हैं कि भाई इस गाने को लेकर क्या क्या विवाद वहां पर आया है। वहां पर उन्नीस सौ चौरासी के जो सिख दंगे हुए थे वहां पर सिखों के लिए बात की गई, उनके समर्थक में बात की गई है, जो सिख जो कैद हैं जेल के अंदर उनको रिहा करने की बात की गई है। इवन यहां पर जो बलविंदर जटाना है जिसने एक तरीके से लो बेकसूर लोगों को मारा था उसको बढ़ा चढ़ाकर वहां पे बताया गया है। 26 जनवरी के अंदर लाल किले में जैसे निशान साहिब को फहराया गया था उसको वहां पर ग्लोरीफाई किया गया कि वो काम सही किया गया था। तो ये तमाम बातें जो हैं वो एक तरीके से भारत में वॉयलेंस क्रिएट करती हैं। और इवन हरियाणा को ये बोलना कि एक बूंद पानी भी नहीं मिलेगा तो हरियाणा के भावनाओं को ठेस पहुंचाने की वहां पर बात की गई है। क्लियर हुआ?
अब यहाँ पर सतलुज यमुना लिंक जो नहर है इसको समझ लेते हैं। ये काफी बड़ा एक विवाद है। आप कहेंगे कि नहर के पानी देने की बात हो रही है तो इतना बड़ा इशू क्या हो सकता है। देखिए आने वाला जो टाइम होगा वो पानी के ऊपर ही लड़ाई होने वाली है। देखिए 214 किलोमीटर एक लंबी नहर बनाने की योजना पंजाब और हरियाणा के बीच में एक योजना बनाई गई थी कि एक नहर बनाई जाएगी 214 किलोमीटर। 8 अप्रैल 1982 को तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने पंजाब के कपूरी गांव में इस नहर की नींव रखी थी। 1990 में यह नहर का काम, आपको पता है बलविंदर जटाना ने यहाँ पर दो चीफ इंजीनियर को मार दिया था यहाँ पर। अब दोनों अफसरों की हत्या के बाद यह काम रुक गया। 1999 के अंदर हरियाणा जो सरकार है वो सुप्रीम कोर्ट के पास गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा 2002 में पंजाब को नहर बनाने के आदेश दे दिए। हरियाणा ने अपने यहाँ पर नब्बे नाइन्टी टू किलोमीटर नहर बनाने का काम ये तो कंप्लीट कर लिया है। मतलब देखिए हरियाणा और अभी आपको मैप से समझाऊंगा कि ये पंजाब है, ये हरियाणा है, इन दोनों के बीच में जो नहर बन रही है हरियाणा की तरफ से तो 92 किलोमीटर बन गई है, 214 किलोमीटर लंबी नहर है, हरियाणा ने अपना काम कर लिया, लेकिन पंजाब में ये नहीं बन पा रही है। तो यहां पर हरियाणा ने तो अपना काम कर लिया लेकिन पंजाब में काम आगे नहीं बढ़ा। पंजाब ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने से सीधा इनकार कर दिया और ये रिव्यू पिटीशन डाल दी। 2004 में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा कि आप एक केंद्रीय एजेंसी के जरिए इस नहर का काम करवाइए। 2 जुलाई 2004 को केंद्र सरकार ने सीपीडब्ल्यूडी की सीपीडब्ल्यूडी को पंजाब से नहर का काम टेक ओवर करने को कहा था। अब यहां पर 12 जुलाई 2004 को पंजाब की विधानसभा ने पानी संबंधी जितने भी समझौते थे वो बिल ही वापस कर दिए कि भैया हमने जो हरियाणा से जो समझौता किया था कि हम आपको पानी देंगे, जो भी समझौता था हम वो सारे रद्द कर रहे हैं। अब राष्ट्रपति ने पंजाब विधानसभा के द्वारा जो एक्ट पास किया गया था इसको रेफर कर दिया सुप्रीम कोर्ट के पास कि देखिए चेक सही किया नहीं किया। 2016 में पंजाब विधानसभा ने SYL के नहर के जो जमीन जो ली थी वो वापस किसानों को मतलब एक तरीके से लौटाने का बिल पास कर दिया कि भैया हमने जो जमीन जो ली थी किसानों से हम वो वापस लौटा रहे हैं। और इवन आज की डेट में ये जो मामला तो सुप्रीम कोर्ट में है ही, और पंजाब में कई जगह पर लोगों ने क्या किया, जो SYL के जो नहर के लिए जो मिट्टी निकाली गई थी उसको वापस भर दिया गया है, उसको समतल कर दिया गया है। ये हालात चल रहे हैं। अब यहाँ पर इस मुद्दे को समझिए, ये देखिए ये रही आपके सामने सतलुज नहर। अब सतलुज नहर नदी जो है ये रही यहाँ पर। अब यहाँ पर सतलुज नदी से ये एक नहर बनाई जानी थी जो एक तरीके से यमुना में जाकर मिलनी थी। अब कहा यह जाता है कि देखिए जो ये नदी है सतलुज, इसमें सीजनल टाइम के अंदर पानी इतना ज्यादा हो जाता है कि वो जो पानी है वो पाकिस्तान को चला जाता है। अब इस चीज का सॉल्यूशन, क्योंकि देखिए 1960 के अंदर जो संधि हुई थी, 1960 के अंदर जो भारत पाकिस्तान के बीच में इंडस समझौता हुआ था नदी को लेकर, तो वहां पर तीन नदियां CJI, अभी आपको बताऊंगा वो कौन सी तीन नदियों का पानी जो पाकिस्तान को देने को बात बोली गई थी, और इन तीन नदियों का पानी भारत को देने को बोला गया था।
उन तीन नदियों में आती है सतलुज। अब सतलुज नदी का पानी जो है हम यूज कर सकते हैं। अब ये जो पानी जो है वो पाकिस्तान को जा रहा है, तो इसका यूज किया गया कि भैया एक नहर बना दी जाए, उस नहर से जो है वो पानी जो है वो पाकिस्तान पंजाब से होता हुआ हरियाणा में जाएगा, हरियाणा के किसान जो इस पानी को यूज कर लेंगे और बाकी जो पानी बच जाएगा वो यमुना के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा। ये बात बोली गई थी और इससे काफी ज्यादा हेल्प मिलने वाली थी हरियाणा के किसानों को। तो यहाँ पर इस तरीके की योजना बनाई गई थी। प्रस्तावित सतलुज यमुना लिंक जो है वो 214 किलोमीटर एक लंबी नहर का निर्माण करना था जो सतलुज और यमुना नदियों को जोड़ती है। जल संसाधन राज्य सूची के अंतर्गत आते हैं, जबकि संसद को संघ सूची के तहत अंतरराज्यीय नदियों के संबंध में कानून बनाने की शक्ति है। इसका मतलब ये हुआ कि पानी से जो रिलेटेड, जो वाटर से जो रिलेटेड रिसोर्स हैं वो स्टेट लेवल का इशू, यानी कि राज्य सरकार है वो कानून बनाएगी, लेकिन पार्लियामेंट के पास ये पावर है अगर इंटर स्टेट रिवर जो भी यहाँ पर इंटर स्टेट दो नदियों दो राज्यों के बीच में जो पानी से रिलेटेड जो इशू है वो यूनियन लिस्ट के अंदर आता है। अब यहाँ पर ये जो सारी चीजें ये आपको इंग्लिश में मिलेंगी, हिंदी में मैं आप लोगों को पहले दिखा भी चुका हूँ ये सारी बातें। अब ये बातें वही हैं, 1960 के अंदर विवाद की उत्पत्ति यहाँ से होती है। भारत और पाकिस्तान के बीच जो सिंधु जल समझौता हुआ था उससे ही इस विवाद की एक तरीके से हम कहेंगे कि स्टार्ट हो गया था। यहाँ पे रवि, ब्यास, सतलज, ये जो पूर्व में जो नदियां हैं जिसको एक तरीके से मुक्त और प्रतिबंधित उपयोग के लिए अनुमति दी गई थी। 1966 में जो पुराने अविभाजित पंजाब से निर्मित हरियाणा को नदी के पानी का हिस्सा देने की समस्या उभरकर सामने आई। सतलुज और उसकी जो सहायक नदी ब्यास नदी के जल का हिस्सा हरियाणा को देने के लिए सतलुज से यमुना को जोड़ने वाली एक नहर SYL इसकी योजना बनाई गई थी। पंजाब ने यह कहते हुए हरियाणा के साथ पानी का समझौता से इनकार कर दिया। रेपेरियन रिपेरियन का सिद्धांत मानेंगे पंजाब वाले, ये बात बोली गई थी पंजाब के द्वारा। अब रिपेरियन क्या होता है? रिपेरियन का मतलब होता है कि जिस देश से और जिस राज्य से जो नदी गुजरती है वही देश और वही राज्य उस नदी के पानी का, उस पानी उस नदी के पानी पर अधिकार होता है और वही उसका यूज कर सकते हैं, वो किसी को देंगे नहीं। इन्होंने ये बात बोल दी यहां पर। अब 1981 के अंदर दोनों राज्य पुनः फिर से सामने आए और कहा कि हम फिर से बात करेंगे और वाटर के ऊपर वही शेयरिंग कैसे की जाए, इसके ऊपर फिर से चर्चा शुरू हुई। फिर वहां पर 1982 के अंदर कपूरी गांव के अंदर 214 किलोमीटर की जो लंबी नहर है इसका एक तरीके से फाउंडेशन स्टोन रखा गया था इंदिरा गांधी जी के द्वारा। और वहां पर जैसे ही रखा गया, देश राज्य के अंदर जो थे आतंकवाद का माहौल बन गया, इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा हमारे सामने आ गया, बहुत सारे कत्लेआम होने स्टार्ट हुए, विरोध प्रदर्शन वहां पर स्टार्ट हो गए थे। और 1985 में राजीव गांधी ने तत्कालीन अकाली दल के प्रमुख संत ने पानी का आंकलन करने हेतु एक नए न्यायाधिकरण की सहमति व्यक्त की। पानी की उपलब्धता, बंटवारे का पुनर्मूल्यांकन, सर्वोच्च न्यायालय ने एक वहां पर ट्रिब्यूनल की स्थापना की और इसकी अध्यक्षता जो थी सर्वोच्च न्यायालय के जो जज थे वी बालकृष्ण एराडी, और इसी ट्रिब्यूनल का नाम रखा गया था अराडी ट्रिब्यूनल। तो यहाँ पर इनकी अध्यक्षता में इसकी स्थापना की गई थी। 1987 में ट्रिब्यूनल ने पंजाब और हरियाणा को जो पानी का जो शेयर था उसको बढ़ा दिया गया। पंजाब को जो है वो 5 MAF और हरियाणा को जो है वो 3.83 MAF तक की वृद्धि की सिफारिश की गई थी। अब 1980 के अंदर ये देखिए ये स्टोन रखा गया था अप्रैल 8 1982 का, ये एक द ट्रिब्यूनल थर्सडे का न्यूज़पेपर है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। फिर यहाँ पर क्या है 1996 1990 के अंदर जो था आपको पता है कि बलविंदर जटाना ने दो इंजीनियर को मार दिया था, ये काम रुक गया था। 1996 के अंदर हरियाणा जो है SYL का काम पूरा कराने के लिए पंजाब सुप्रीम कोर्ट के पास जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया पंजाब को आप काम शुरू करवाइए, आप काम को आगे बढ़ाइए। 2002-2004 में सर्वोच्च न्यायालय ने पंजाब को SYL काम करने का निर्देश दिया था। ये देखिए इशू कब से चलता आ रहा है। वर्ष 2004 का टाइम आ जाता है, पंजाब विधानसभा में पंजाब टर्मिनेशन ऑफ एग्रीमेंट ये जो एक्ट है इसको पारित कर दिया जाता है, जिसका मतलब ये हुआ कि पंजाब ने जो भी समझौते हरियाणा के साथ कर रखे थे वो हम सब रद्द कर रहे हैं। 2016 में ये 2004 का जो एक्ट पास किया गया था ये कितना वैध, इसकी कितनी वैधता है भैया, इसके लिए राष्ट्रपति ने अपनी पावर 143 के तहत आर्टिकल का यूज करते हुए सुप्रीम कोर्ट के पास ये एक्ट भेज दिया, जहां पर पंजाब में नदियों के जल का साझा करने वाले अपने वादे से पीछे हट गया था और इस प्रकार इस अधिनियम को संवैधानिक रूप से अमान्य घोषित कर दिया गया कि भी आपने जो निकाला है वो असंवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, अब आप पीछे नहीं हट सकते इस चीज से। वहां पर 2020 में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि आप दोनों राज्य पंजाब और हरियाणा के जो सीएम है आप बैठिए और सेंटर जो है वो इसकी मध्यस्थता करेगा और हाई लेवल के ऊपर आप इस समझौते को या फिर ये जो भी डिस्प्यूट है उसको सुलझाने की कोशिश करिए। पंजाब ने जल की उपलब्धता के लिए एक नए तरीके से कहा कि आप नया जुडिक्शन बनाइए, क्योंकि पंजाब का मानना है कि आज तक जो भी नदी का जो जल है उसके लिए कोई भी साइंटिफिक एक तरीके से असेसमेंट नहीं हुआ है कि भाई यहाँ पर कितना पानी जाएगा कितना रहेगा, ये सब चीजें सही से हुई नहीं है, ये पंजाब ने बोला। रावी ब्यास जल की उपलब्धता भी 1981 के अनुमानित 17.17 MAF थी, जो आज की टाइम में घटकर 2013 में, 2013 की बात करें 13.38 MAF हो गई है, यानी कि पानी कम होता जा रहा है। तो बोला कि ये तो पुराने टाइम का है, आप एक तरीके से बैठिए और दोबारा से एक नया ट्रिब्यूनल की स्थापना करिए, ये पंजाब ने बोला। अब ये डिस्प्यूट में सेटलिंग मैकेनिज्म, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। अब पंजाब का क्या तर्क है, देखिए पंजाब का कहना है कि देखिए 2029 तक पंजाब में काफी क्षेत्रों के अंदर जो है वो जल खत्म हो रहा है और हो जाएगा 2029 तक, क्योंकि यहां पर जिस तरीके से सिंचाई का, जिस तरीके से जो अंडरग्राउंड वाटर है जिस तरीके इसका यूज किया जा रहा है, क्योंकि गेहूं और धान की खेती वहां पर हो रही है। देखिए पंजाब का जो जो क्षेत्र है कृषि का वो धान के लिए बिल्कुल भी नहीं है, यानी चावल के लिए वो बिल्कुल भी नहीं है। बावजूद इसके यहाँ पर खेती की जाती है चावल की, क्योंकि वहां पर नदियों का पानी है। अब देखिए जहां पर पानी जो है चावल के लिए बहुत ज्यादा पानी चाहिए होता है, अब बावजूद इसके पानी नहीं है, नदियों का पानी है, तो इसलिए पानी बहुत ज्यादा चाहिए है, तो ये नदियों का पानी, अंडरग्राउंड वाटर, इसका बहुत ज्यादा यूज करते हैं, जिससे क्या कर रहे हैं कि सरकार को लगभग ये सत्तर हजार करोड़ रुपए का एक तरीके से हर साल इतना ज्यादा, देखिए सत्तर हजार करोड़ रुपए का अन्न ये पैदा करके देते हैं, और राज्य लगभग 79% अपने पानी का दोहन है यहाँ पर। तो सरकार का कहना है कि भैया हमारे पास ही पानी नहीं बचेगा तो आने वाले टाइम में हम कैसे किसी दूसरे राज्य के साथ पानी शेयर कर दें। ये हो गया पंजाब का तर्क। वहीं हरियाणा का कहना है कि देखिए हमारे पास जो सिंचाई के लिए जो उपलब्ध पानी है वो हम करवा ही नहीं पा रहे, कठिन हो रहा है। और इवन हरियाणा के दक्षिण यानी साउथ जो एरिया है हरियाणा का, वहां पर पीने की पानी की समस्या उभर कर आ रही है, और जो अंडरग्राउंड वाटर है वो 1700 फीट नीचे चला गया है। बहुत धीरे धीरे वहां पर पानी की कमी होती जा रही है। और हरियाणा का है कि जो एक तरीके से जो ट्रिब्यूनल बना था और जिस ट्रिब्यूनल ने कहा था कि हरियाणा को पानी दिया जाना चाहिए, ऑब्वियसली देखिए ये राज्य जो है हरियाणा 1996 में 1966 में पंजाब से जब अलग हुआ था तो इसका एक हिस्सा आता है कि भाई यहाँ पर भी पानी पहुंचाया जाए, यहाँ के हरियाणा के किसानों के लिए भी पानी आए। तो जो एक हरियाणा के लिए जो बात बोली गई थी कि इतना हिस्सा हरियाणा को मिलेगा, और यहाँ पर कोई इन्होंने यहाँ पर कहा जा रहा है कि कोई भीख नहीं मांगी थी, ये एक यहाँ पर राइट डिस्ट्रीब्यूशन था कि हरियाणा को पानी दिया जाना चाहिए, वो नहीं हो रहा है, तो हमारे राइट्स का एक तरीके से पानी नहीं दिया जा रहा है, ये हरियाणा का कहना है और वो हमें दिया जाना चाहिए। अब यहाँ पर सतलुज की बात कर लेते हैं। देखिए सतलुज नदी का जो प्राण, जो प्राचीन नाम है जराद्रोस, जो प्राचीन यूनानी है, ये शुतुर्दी या शतुर्द भी कहा जाता है, संस्कृत शब्द है। और ये सिंधु सिंधु नदी की पांच सहायक नदियों में से सबसे लंबी नदी है। पंजाब, जिसका मतलब है पंच पांच नदियां, इसको नाम देती है। झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज सिंधु की प्रमुख सहायक नदियां आ जाती हैं हमारे सामने। और इसका उद्गम यानी कि सतलुज नदी का जो उद्गम है तिब्बत के लंगा झील या हिमालय के उत्तरी ढलान से होता है। ये पहले जो हिमाचल प्रदेश में प्रवेश करती है, वहां से पहाड़ियों से होते हुए पंजाब के मैदानी भाग में आती है, पंजाब के नंगल के पास, नंगल के पास ये पंजाब के मैदानी भाग में ये एंट्री करती है। और ये एक बहुत बड़ा ब्रॉड एरिया वहां से दक्षिण पश्चिम की ओर बहते हुए ब्यास नदी के अंदर मिलती है। और पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले भारत पाकिस्तान सीमा 65 मील ये बहती है। और इस प्रकार ये अंततः बहावलपुर के पश्चिम में चिनाब नदी में शामिल हो जाती है। इसके साथ 220 मील की दूरी तय करती है। सतलज नदी पाकिस्तान में प्रवेश करने से पहले फिरोजपुर जिले के हरिके के ब्यास नदी में मिलती है। सतलज नदी जो है वो तब पंचनाद बनती है, जो पांच नदियों और सिंधु के बीच की कड़ी है। लाहौरी चरण एक जल विद्युत परियोजना जो है हिमाचल प्रदेश के शिमला और कुल्लू जिलों में सतलज नदी पर ही स्थित है।
अब यहाँ पर बात कर लेते हैं यमुना नदी की। उद्गम कहाँ से होता है? देखिए यह गंगा की एक प्रमुख सहायक नदी है। उत्तराखंड के उत्तरकोशी जिले के समुद्र तल से लगभग 6387 मीटर की ऊंचाई पर स्थित लेसर हिमालय के मसूरी रेंज से बंदरपूंछ चोटियों से एक यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलती है। बेसिन जो है देखिए उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली से होकर ये प्रयागराज के उत्तर प्रदेश में जहां पर कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है वहां पर गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। इसकी जो लंबाई है एक हजार सात सौ छिहत्तर किलोमीटर है और इसके ऊपर जो महत्वपूर्ण जो बांध बनाए गए हैं, लखड़, लखवाड़ व्यासी बांध हो गया, ताजेवाला बैराज बांध हो गया, और महत्वपूर्ण इसकी जो सहायक नदी आती है चंबल, सिंध, बेतवा, केन, इसकी प्रमुख सहायक नदी आ जाती हैं। और आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए वही बात आती है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक ट्रिब्यूनल की गठन किया जाए जो बैलेंस बनाए दोनों राज्यों के बीच में और एक बैलेंस, एक निर्णय ऐसा निकाले कि भैया जो नदी है जिसका पानी, जो सतलुज नदी का जो पानी है वो एक सही वे में उसका यूज करके हरियाणा को भी वहां पर दिया जा सके। और यहाँ पर बोला गया है कि आर्टिकल 262 इसके अंदर भी संशोधन की बहुत ज्यादा जरूरत है ताकि जो इंटरस्टेट जो डिस्प्यूट है पा-, पानी को लेकर उसको सही तरीके से सुलझाया जा सके। उम्मीद करता हूं कि ये पूर्ण, पूरा जो टॉपिक है वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को। Thank you for watching this video.